रणजीत चौटाला की बल्ले बल्ले करेंगे कुलदीप। कुलदीप बिश्नोई को मनाने में जुटी भाजपा। नामांकन के आखिरी दिन adampur में समर्थकों की बैठक। नायब सैनी के नामांकन पर कुलदीप बिश्नोई पहुंचेंगे करनाल। एक बार फिर कुलदीप बिश्नोई सुर्खियों में है। आज भव्य बिश्नोई ने रोहतक में युवा विंग के भाजपाइयों की बैठक ली तो दूसरी ओर कुलदीप बिश्नोई को मुख्यमंत्री नायब सैनी ने करनाल से 6 मई को दाखिल किए जाने वाले नामांकन का न्योता भी दे दिया है। कुलदीप बिश्नोई करनाल नायब सैनी के नामांकन के दाखिल होने के वक्त मौजूद रहने वाले हैं। अब इसमें कुलदीप बिश्नोई के सुर्खियों में आने की बात क्या है, आइए इस पर गौर करते हैं। दरअसल पिछले दिनों hisar के adampur में आयोजित की गई रैली में एक ही मंच पर मनोहर लाल खट्टर और कुलदीप बिश्नोई दिखाई दिए, परंतु दोनों के बीच मनमुटाव दूर नहीं हो पाया। बताया जाता है कि रैली के दौरान किसी प्रकार का विरोध न होने की बात कुलदीप बिश्नोई ने मनोहर लाल खट्टर को सी ऑफ करते हुए दोहराई थी, परंतु मनोहर लाल खट्टर ने इस पर कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। इससे पहले दिल्ली के haryana भवन से दिल्ली में ही मौजूद कुलदीप बिश्नोई को मनोहर लाल खट्टर ने भी बुलाया था, तो कुलदीप बिश्नोई ने भी कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया था। इसके बाद नायब सैनी प्रदेश संगठन के पदाधिकारी सुरेंद्र पूनिया के साथ कुलदीप बिश्नोई के आवास पर नाश्ते के बहाने पहुंचे थे। अब एक बार फिर कुलदीप बिश्नोई की मान मनव्वर शुरू हो गई है। इसके बाद वो adampur में हुई रैली में अपने बेटे भव्य बिश्नोई के साथ दिखाई दिए थे, लेकिन रणजीत चौटाला के नामांकन दाखिल किए जाने के वक्त कुलदीप बिश्नोई व उनके बेटे भव्य बिश्नोई का ना होना चर्चा का विषय बन गया था। अब एक बार फिर कुलदीप बिश्नोई की मान मनव्वर शुरू हो गई है। कुलदीप बिश्नोई ने 6 मई को ही adampur के बिश्नोई मंदिर के पास भजनलाल खेल स्टेडियम में अपने समर्थकों की एक बड़ी बैठक रखी है। इसके लिए hisar लोकसभा के अलावा haryana भर से कुलदीप ने स्वयं सभी को मीटिंग में पहुंचने की कॉल की है। इस बैठक के बड़े राजनीतिक मायने माने जा रहे हैं।
बैठक के बारे में कुलदीप बिश्नोई के बेहद नज़दीकी सूत्रों से मिली जानकारी अनुसार कोई बड़ा फैसला लिए जाने के कयास लगाए जा रहे हैं। इस मीटिंग को लेकर यह भी अनुमान लगाए जा रहे हैं कि hisar लोकसभा सीट से भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार रणजीत सिंह चौटाला को बड़ा फायदा होने वाला है। इसके अलावा शाम चार बजे बुलाई गई इस बैठक से पहले कुलदीप बिश्नोई दिल्ली से सीधे करनाल पहुंचने वाले हैं। यहां नायब सैनी के नामांकन दाखिल किए जाने के कार्यक्रम में शामिल होने के बाद कुलदीप बिश्नोई सीधे adampur पहुंचेंगे और यहां अपने समर्थकों को चुनाव संबंधी रायशुमारी के साथ एक बड़े फैसले पर चर्चा करने वाले हैं। इस तमाम घटनाक्रम के पीछे भी एक बड़ी जानकारी सामने आ रही है। बताया जा रहा है कि भव्य बिश्नोई को भारतीय जनता पार्टी की युवा इकाई का प्रदेशाध्यक्ष बनाए जाना पर्याप्त नहीं माना जा रहा है। hisar सीट से प्रबल दावेदार रहे कुलदीप बिश्नोई को भाजपा के शीर्ष नेताओं के भरपूर भरोसे के बाद टिकट कटने के पीछे खट्टर का हाथ बताया जा रहा है। दूसरी ओर नायब सैनी की कुलदीप बिश्नोई से मध्यस्थता इतनी कामयाब रही कि इसके बाद मुलाकात में नई ऑफर की चर्चा भी परवान पर है। माना यह जा रहा है कि रणजीत चौटाला के इस्तीफा दिए जाने के बाद खाली हुई मंत्री पद पर भव्य बिश्नोई को आसीन किए जाने और कुलदीप बिश्नोई को डिप्टी सीएम पद की ऑफर की भी चर्चाएं हैं। adampur की मीटिंग से पहले ही गुपचुप बैठक में कुलदीप बिश्नोई से मुख्यमंत्री नायब सैनी की बातचीत होने की भी चर्चा आम हो रही है। बताया जाता है कि इसी मुलाकात के बाद कुलदीप बिश्नोई ने नायब सैनी के नामांकन दाखिल किए जाने के कार्यक्रम में शामिल होने का फैसला लिया है। अब देखना यह है कि adampur की मीटिंग में कुलदीप बिश्नोई अपने समर्थकों के साथ कौन सा फैसला लेते हैं। फिलहाल तो adampur रैली के बावजूद कुलदीप बिश्नोई के समर्थक चुनाव में पूरी तरह सक्रिय भी दिखाई नहीं दे रहे हैं। माना यह जा रहा है कि पूर्व मुख्यमंत्री भजन लाल तीन बार haryana के मुख्यमंत्री रहने के अलावा करनाल व फरीदाबाद से सांसद भी रहे हैं। उनकी राजनीतिक विरासत समर्थकों के रूप में पूरे haryana में मानी जाती है। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी haryana के किसी कोने में भी अपने उम्मीदवारों के लिए कुलदीप बिश्नोई के वोट छोड़ने को कतई तैयार नहीं है।
माना यह भी जा रहा है कि कुलदीप बिश्नोई पर नायब सैनी की मुलाकात सिरे चढ़ती है तो hisar लोकसभा में रणजीत चौटाला को और ज़्यादा फायदा होने वाला है। आप इस बारे में क्या सोचते हैं? कमेंट बॉक्स में अपनी राय व प्रतिक्रिया ज़रूर दें। report अच्छी लगी तो लाइक भी करें और pageatnoon channel subscribe नहीं किया है तो कृपया ज़रूर करें। शुक्रिया।